हम बात कर रहे हैं कोल इंडिया की। आज के दिन की बात करें तो स्टॉक में फ़िलहाल हमको दो परसेंट के ऊपर के अपसाइड के साथ स्टॉक ट्रेड होता हुआ नज़र आ रहा है। हम देख सकते हैं इस वक्त स्टॉक जो है चार सौ इक्यावन पॉइंट दस पैसे पर फिलहाल हमको ट्रेड होता नज़र आ रहा है। इससे पहले वीडियो में हमने डिस्कस किया था जब स्टॉक ने सपोर्ट लेकर बाउंस बैक किया था, हमने कहा था कि स्टॉक यहाँ से रिकवरी दिखा सकता है, हायर हाई पैटर्न दिखा सकता है। लेकिन चार सौ साठ का लेवल, इस लेवल को हमने तगड़े रेजिस्टेंस के तौर पर डिस्कस किया था, यहाँ तक के टारगेट दिखा सकता है, ऐसा हमने डिस्कस किया था। इसी लेवल को क्यों हमने डिस्कस किया था दोस्तों, इसको हम दोबारा से जानने की कोशिश करेंगे। चार सौ अस्सी के लेवल से कोल इंडिया ने रिजेक्शन लिया था, तो हम देख सकते हैं सपोर्ट लेकर बाउंस बैक जब हुआ था तो चार सौ साठ के लेवल से स्टॉक ने रिजेक्शन लिया और इस रिजेक्शन के बाद जब गिरावट आई है तो आपने रिसेंट लो को ब्रेकडाउन करके बड़ी गिरावट दिखाई। लगातार गिरावट देखने के लिए मिली थी, चार सौ तक का फॉल कोल इंडिया ने दिखाया था। इसीलिए चार सौ साठ का जो लेवल है इसके तगड़े रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। अगर अब यहाँ से गिरावट आती है तो इमीडिएट सपोर्ट का काम करेगा चार सौ चौवालीस का लेवल, जहाँ इससे पहले हमको स्टॉक सपोर्ट लेता नजर आया था। नेक्स्ट सपोर्ट का काम करेगा चार सौ चालीस का लेवल और तगड़ा और इम्पोर्टेंट सपोर्ट रहेगा चार सौ का लेवल, जहां से गिरावट के बाद स्टॉक ने बाउंस बैक किया है। टारगेट की बात करें तो आप अपना इमीडिएट टारगेट चार सौ साठ का ही लेवल बनेगा, अपना इमीडिएट टारगेट रहेगा। इसको ब्रेकआउट कर गया तो अगला टारगेट चार सौ सत्तर और चार सौ अस्सी तक के टारगेट स्टॉक दिखा सकता है। इससे पहले भी स्टॉक ने हमको चार सौ अस्सी के लेवल से रिजेक्शन दिखाया हुआ है। तो दोस्तों इसके आसपास फ्रेश बाइंग को अवॉइड करना ठीक रहेगा। हालांकि चार्ट पैटर्न के हिसाब जिस हिसाब से देखने के लिए मिल रहा है, अगर इस बाउंस बैक के साथ चार सौ साठ के लेवल को स्टॉक ब्रेकआउट करता है तो फिर वैसे कंडीशन में हाईली चांसेस बनेंगे चार सौ अस्सी के लेवल के भी ब्रेकआउट के। लेकिन इसके आसपास थोड़ा फ्रेश बाइंग अवॉइड करना ठीक रहेगा, सेफ्टी।
अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।